अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel life with Zaib. और आज मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कुछ ड्रेसेस जो मेरे बनकर आए हैं। इसमें से कुछ ड्रेसेस अभी के हैं और कुछ मंथ पहले के हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी dress designing की आइडियाज़ मैं आपसे शेयर करूँ। तो किस तरह से आप अंडर बजट में अपने एक नॉर्मल से ड्रेस को आप अच्छा सा बना सकते हो। ये सारे ड्रेसेस मेरे अंडर फिफ्टीन हंड्रेड ही हैं। सारे ड्रेसेस जितने मैं आपको दिखा रही हूँ, दिखाऊंगी, ये पंद्रह सौ रुपये के अंदर अंदर ही मेरे ड्रेसेस हैं, जिनको थोड़ा सा मैंने और अच्छा सा डिज़ाइनिंग दे के थोड़ा और इसकी लुक अच्छी सी की है। कि ये पहला वाला ड्रेस है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये जो मैंने फैब्रिक डिज़ाइनिंग के लिए नेक के लिए यूज़ किया है, ये मैंने कोई लेस नहीं ली थी। या आप जब नॉर्मल एक फैब्रिक वाले शॉप पे जब आप जाते हो, आपको इस तरह के वहाँ पे बहुत सारे फैब्रिक मिल जाते हैं। नेट का ले लो या चिकन का ले लो, कोई इस तरह का फैब्रिक ले लो, इससे आप अपने डिज़ाइन को और अच्छे से लुक आप दे सकते हो। अगर आप इस तरह के लेस लेने जाओगे तो पचास रुपये, साठ रुपये मीटर इस तरह से आपको वो आपको लेस मिल जाती है। तो लेकिन आप इस तरह से फैब्रिक लेके भी आप अपने ड्रेस को खुद डिज़ाइन कर सकते हो। तो ये मेरा शर्ट का नीचे का घेरा है जिसको मैंने वो फैब्रिक लगाया और साथ में मैंने लेस ऐड ऑन करवा दी। और बाजू को भी सेम मैंने वही डिज़ाइनिंग डाली है और नेक पे भी मैंने सेम वही डिज़ाइनिंग डाली है। और जो मैंने फैब्रिक अपने शर्ट पे यूज़ किया, ये प्योर क्रेप का फैब्रिक था मैंने लिया है। और अगर आप बाजू जो थे मैंने आगे से लूज़ लूज़ रखे थे और पीछे से टाइट टाइट बाजू रखे थे। और और मैं एक आपसे आइडिया आप शेयर करती हूँ आपसे कि अगर आप हेल्दी हो ना तो क्रेप, साटन और सिल्क ये तीन फैब्रिक जो है अगर आप पहनते हो तो उससे आपकी स्किन दिखती है। इसलिए आप कोशिश करें अगर आप इस तरह का फैब्रिक पहनते हैं तो आप उसको काफ्तान बनाएं या फिर लूज़ लूज़ उसको कुर्ता बनाएं, क्योंकि ये वाला फैब्रिक जो है ये आपकी स्किन के साथ टच होता है, उसकी वजह से आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं वो उसमें हाईलाइट्स होते हैं, उसमें आप और हेल्दी लगते हैं। तो इसलिए कोशिश करें अगर आप सिल्क, साटन और इस तरह का फैब्रिक लेते हैं तो उसको लूज़ लूज़ कुर्ता बनाएं तो वो या काफ्तान बनाएं, इस तरह के ड्रेसेस ज़्यादा अच्छे लगते हैं पहने हुए। तो अब आपको मेरा ये ड्रेस कैसा लगा बन के, और आप स्लीव्स आप देख सकते हो, ये मैंने आगे से लूज़ लूज़ और पीछे से टाइट इस तरह से मैंने ये कुर्ता बनाया था। और ये है मेरा सेकंड आउटफिट जिसका प्लाजो की डिज़ाइनिंग मैंने इस तरह से डाली थी। और ये मैंने फ्रॉक बनाया था और ये फैब्रिक इसका हैवी अच्छी वाली जॉर्जेट का फैब्रिक था जिसमें लाइनिंग की नीड मुझे नहीं थी और स्लीव्स मैंने इस तरह से बनाया था। और इस तरह से ऊपर से इसको दो पाँच छः चुनटें मैंने डाली थी और इलास्टिक डाला था नीचे और बाजू इस तरह से आई थी। बहुत अच्छी लुक आती इस वाले स्लीव्स की।
और ये वाला सूट मैंने फैब्रिक लोकल शॉप से लाया था, जो मैं यूट्यूब से आपसे शेयर करती हूँ, जहाँ पे कट पीस आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं कम प्राइस में। और ये मैंने फ़्रॉक के लिए फैब्रिक लाया था 400 का, और दुपट्टा इसको अच्छा लुक देने के लिए सूट को मैंने टाई एंड डाई इसको दुपट्टे को करवा दिया था। और ये रही फुल सूट की लुक। 300 का मेरा प्लाजो था और 400 की मेरा शर्ट का फैब्रिक और ये मेरा दुपट्टा। इस तरह से कम बजट में भी आप अपने ड्रेस को काफ़ी अच्छा लुक दे सकते हो। अगर आप इसको और अच्छा सा लुक देने के लिए आप थर्टी रुपीज़ के मैंने ये स्टोन्स लाए थे जो मैंने नेक पे डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ किया। आप मतलब आप सोचते हैं कि अब हमने फाइव या सिक्स हंड्रेड का सूट लाया है तो चलो ये अब हम ये घर पे पहन लेंगे, नॉर्मल है, क्या करना है इसको। लेकिन आप फाइव सिक्स हंड्रेड की रेंज वाले सूट को भी आप थोड़ा सा और लुक देकर आप वही सस्ते से सूट को आप एक अच्छा सा ब्रांडेड लुक आप दे सकते हो। आप सोचो अगर आप यही वाला आउटफिट अगर आप किसी अच्छे से शॉप पे जाते हो लेने के लिए तो यही वाले ड्रेसेस आपको वहाँ पे कितने महंगे मिल जाते हैं। लेकिन आप सस्ता सा फैब्रिक लाकर आप खुद भी अपने ड्रेसेस बहुत अच्छे से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। ये वाला फैब्रिक भी मैंने लिया था और आप देख सकते हो कि लास्ट वाला जो मैंने फ़्रॉक आपसे शेयर किया उसमें मैंने फ़्रॉक जो था लॉन्ग रखा था और ये शॉर्ट शॉर्ट और लॉन्ग फ्रॉक रखने से भी आपके लेंथ में काफ़ी डिफरेंस आपको फील होता है। लॉन्ग फ्रॉक में क्या होता है कि आपकी लेंथ ज़्यादा लंबी लगती है और शॉर्ट फ्रॉक भी आप पे सूट करता है, बट शॉर्ट फ्रॉक में आपकी लेंथ <clears throat> थोड़ी सी शॉर्ट लगती है। तो ये वाला फ्रॉक भी बहुत प्यारा था और आप कोशिश करें अगर आप स्ट्राइप्स वाली शर्ट पहनते हैं तो उसको सीधा रखें। स्ट्राइप्स सीधे रखने से क्या होता है कि आप थोड़ा और पतले लगते हैं। और इस तरह से मैंने इसको बटन्स लगा दिए थे और स्लीव्स पे जो मैंने ये फैब्रिक यूज़ किया, ये बॉटम वाला फैब्रिक मैंने यूज़ किया, कोई मैंने इसको लेस नहीं लगाई है, नो एक्स्ट्रा कुछ भी मैंने इसको कुछ नहीं किया, बस मैंने इसको फ्रॉक पैटर्न में बना दिया और जो शर्ट का फैब्रिक था उसी के मैंने बटन बना दिए। और इस सूट को और अच्छा लुक देने के लिए दुपट्टा मैंने टाई एंड डाई का करवा दिया था, जो बिल्कुल मेरे सूट के साथ एकदम मैच हो रहा था। जो भी मेरा ये ड्रेस देखता है ना वो यही कहता है क्या ये रेडीमेड लाया था, बट ये मैंने ड्रेसेस खुद कस्टमाइज़ किए हैं। और जैसे मैंने ये वाला फैब्रिक लिया था ना, ये बिल्कुल प्लेन था, इसको मैंने कुछ नहीं किया, कोई मैंने लेस नहीं लगाई है, कोई कुछ नहीं किया, बस सिंपल से मैंने इसको दो बटन्स लगाए हैं। और जो स्लीव्स की डिज़ाइनिंग के लिए मैंने यूज़ किया है, इस तरह से डबल फैब्रिक लेके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपने मास्टर को बता सकते हो, टेलर मास्टर को, वो इस तरह से डिज़ाइनिंग दे देगा। और इस तरह से मैंने डबल शेड में इस ड्रेस को बनाया है और जिस कलर का डार्क शेड मैंने फैब्रिक जो डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ किया है वही मैंने दुपट्टे पे टाई एंड डाई करवा के दुपट्टा इसके साथ ले लिया और काफ़ी अच्छी लुक आती है इस वाले आउटफिट की। अगर आप भी इस तरह से कस्टमाइज़ करना चाहते हो तो आप प्लेन फैब्रिक, कोई भी प्लेन फैब्रिक होगा ना, उसको आप डबल इस तरह से आप डबल शेड करके अगर आप बनाते हो तो काफ़ी अच्छी लुक आती है इस ड्रेस की। और दुपट्टा आप देख पास से भी मैं आपको इसकी डिज़ाइनिंग शो कर देती हूँ ये किस तरह से था। बटन्स मैंने इसको दो लगाए थे और फैब्रिक इसका बहुत ही प्यारा था।
और इस तरह से मैंने इसको स्लीव्स पे डिज़ाइनिंग डाल दी थी डबल करके। आप इसका फैब्रिक देख सकते हो। आपने जिस कलर का अपना ड्रेस बनाना हो ना, उसको मैचिंग कंट्रास्ट करके आप डबल कलर का इस तरह से फैब्रिक ले लो और काफ़ी अच्छा लुक आता है इस ड्रेस का और बहुत ही अंडर बजट में आपका ये ड्रेस रेडी हो जाता है। और ना कोई लेस आपको चाहिए महंगी, ना कोई कुछ, क्योंकि अगर लेस लेने भी जाओगे 200-300 की वो आपकी लेस आ जाएगी और इस तरह की आपकी डिज़ाइनिंग अपनी खुद की बहुत अच्छी आपकी डिज़ाइनिंग बन जाती है। अच्छा जी, ये है मेरा नेक्स्ट आउटफिट। ये भी मैंने लॉन्ग फ्रॉक में इसको बनाया था और फैब्रिक इसका जॉर्जेट में था। इसके साथ मैंने लाइनिंग जो थी वो अटैच नहीं की थी, लाइनिंग मैंने इसकी अलग से बनाई थी, अटैच बिल्कुल भी नहीं की थी। और बहुत ही प्यारा कलर था, ग्रे कलर का फ्लोरल प्रिंट में। और इसके साथ अगर मैं ग्रे कलर का ही बॉटम और दुपट्टा लेती तो लुक इसकी बिल्कुल नहीं आनी थी, इसलिए मैंने बॉटम और जो दुपट्टा था वो मैंने कंट्रास्ट करके रखा ताकि जो मेरी शर्ट की जो अपनी डिज़ाइनिंग है वो छुप ना जाए। और नेक पे मैंने नॉर्मल सा इसको जिस कलर का बॉटम था उस कलर की मैंने पाइपिंग लगा दी थी नेक पे और स्लीव्स पे। और साथ में थोड़ा सा मैंने नेक पे डिज़ाइनिंग डालने के लिए इस तरह से लटकन जैसा मैंने फैब्रिक का ही बना दिया था। जो फैब्रिक था उसी का मैंने लटकन बना दिया, नो एक्स्ट्रा लेस, नो कुछ नहीं, कुछ भी नहीं किया इसको मैंने। तो अंडर बजट में रहकर ही मैंने अपने ये ड्रेसेस बनाए हैं। और ये फैब्रिक भी मैंने लोकल शॉप से लिया है, जो मैं आपको कट पीस वाली शॉप से जो मैं आपसे शेयर करती हूँ ना यूट्यूब पे, वहीं से मैंने ये फैब्रिक लिया। वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे फैब्रिक बहुत कम प्राइस में मिल जाते हैं। ये भी मैंने 400 का फैब्रिक लाया था शर्ट का और 300 की मैंने ये बॉटम लाई थी। और काफ़ी अच्छा लुक लग रहा था और लॉन्ग में था ये लेंथ फ्रॉक मैंने इसकी लॉन्ग में बनाई थी और ज़्यादा घेरा नहीं बनाया था, नॉर्मल घेरा ही था इसका। और पतली पतली मैंने इसको चुनटें डाल दी थी, आप देख सकते हो बिल्कुल पतली सी मैंने इसको डाली थी। और दुपट्टा जो था ये भी मैंने थान में से लिया था दुपट्टा, और काफ़ी अच्छा मसलिन कॉटन टाइप में दुपट्टा था ये। और प्लाजो मैंने इसका पेन टाइप बनाया था। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आपके लिए और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँगी। और ये है मेरा नेक्स्ट आउटफिट। ये नॉर्मल एक शर्ट थी वाइट कलर की, इसको मैंने और लुक अच्छे से देने के लिए ग्रीन कलर की मैंने इसको पाइपिंग लगा दी थी, क्योंकि जो शर्ट का अपना फैब्रिक था ये बहुत ही लाइट शेड था इसका, इसलिए इसको थोड़ा कलर को और इनहेंस करने के लिए मैंने इसको ग्रीन कलर की, डार्क ग्रीन कलर की मैंने इसको पाइपिंग की थी, दोनों साइड से पैनल्स लगा दिए थे। और नेक की डिज़ाइनिंग इस तरह से की थी, साथ में मैंने इसको स्लीव्स पे इस तरह से मैंने इसको हैवी लेस लगा दी थी ताकि जो मेरी शर्ट का जो लाइट शेड है ना वो इस लेस की वजह से छुप जाए, क्योंकि जब आपके शर्ट आपको लगे ना बोरिंग सी है, कलर अच्छा नहीं है, तो उसको और अच्छा सा लुक देने के लिए आप उसको अच्छी सी आप लेस लगा लो या कुछ कर दो, ताकि जो आपका शर्ट का या सूट का जो बोरिंग आपको लग रहा है ना, सूट बोरिंग सा है, तो उसको कुछ अच्छा सा आप दे दो। साथ में बॉटम मैंने इस तरह से डिज़ाइनिंग कर दी थी पिंटेक्स की, साथ में जो पाइपिंग की है, जो शर्ट का फैब्रिक था वही मैंने पाइपिंग के लिए बॉटम पे यूज़ किया, साथ में प्रिंटेक्स की डिज़ाइनिंग डाल दी थी। और ये इस तरह से मेरा प्लाजो बन गया था और दुपट्टा मैंने ग्रीन कलर का लिया था। अब आप देख सकते हो कि शर्ट का फैब्रिक लाइट होने की वजह से मैंने डार्क कलर का इसमें बॉटम ले लिया था। और अगर आपको मेरी dress designing पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।